नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक्सरसाइज करने से पहले आपको क्या खाना चाहिए जिससे आपके शरीर को इंस्टेंट एनर्जी प्राप्त हो। जैसा कि आप जानते हैं, शरीर को स्वस्थ और फिट रखने के लिए एक्सरसाइज करना बहुत जरूरी है। नियमित रूप से एक्सरसाइज करने से न सिर्फ शारीरिक बल्कि मानसिक स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। जो लोग जिम जाते हैं या वर्कआउट करते हैं, उन्हें अपनी डाइट का भी खास ख्याल रखना चाहिए। वर्कआउट के समय शरीर को ज्यादा एनर्जी की जरूरत होती है। यही वजह है कि लोग जिम करने से पहले प्री वर्कआउट foods लेते हैं। इससे शरीर में स्टेमिना और एनर्जी लेवल बूस्ट होता है। साथ ही वर्कआउट के दौरान परफॉर्मेंस बढ़ाने में मदद मिलती है। अक्सर कुछ लोगों के मन में यह सवाल आता है कि workout se pehle kya khana चाहिए, तो चलिए बिना देरी किए जानते हैं प्री वर्कआउट में हमें क्या खाना चाहिए। नंबर एक, ओट्स कॉम्प्लेक्स कार्ब्स से भरपूर होते हैं, जो लंबे समय तक एनर्जी बनाए रखने में मददगार हैं। इसमें फाइबर प्रचुर मात्रा में होता है, जो पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखता है। इसमें मौजूद विटामिन बी कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी में बदल देता है। आप वर्कआउट से पहले एक कटोरी ओट्स और दूध या वेजिटेबल ओट्स खा सकते हैं। नंबर दो, केला एनर्जी का एक अच्छा सोर्स है। इसमें फ्रुक्टोज और कार्बोहाइड्रेट भरपूर मात्रा में होते हैं, जो शरीर को इंस्टेंट एनर्जी देते हैं। इसमें पोटेशियम भी होता है, जो नसों और मांसपेशियों को ठीक ढंग से काम करने में मदद करता है। केला में फाइबर होता है, जो पाचन को स्वस्थ रखने में सहायता करता है। आप वर्कआउट से पहले एक से दो केले खा सकते हैं। नंबर तीन, आपने अक्सर जिम जाने वालों को वर्कआउट से पहले अंडा खाते हुए देखा होगा। इसमें प्रोटीन और एमिनो एसिड भरपूर मात्रा में होते हैं। ये शरीर को एनर्जी देने और मसल्स ग्रोथ में मदद करते हैं। एक्सरसाइज करने से पहले अंडे खाने से एनर्जी और स्टेमिना बढ़ाने में मदद मिलेगी। इसके लिए आप वर्कआउट के 30 से 40 मिनट पहले उबले अंडे या ऑमलेट खा सकते हैं। नंबर चार, ड्राई फ्रूट्स में प्रोटीन, विटामिन, फैट, फाइबर और कार्ब्स जैसे पोषक तत्व मौजूद होते हैं। ये शरीर के एनर्जी लेवल को इंस्टेंट बढ़ा देते हैं, जिससे अच्छी तरह से एक्सरसाइज करने में मदद मिलती है। आप वर्कआउट से पहले बादाम, काजू, पिस्ता और किशमिश जैसे मिक्स्ड ड्राई फ्रूट्स खा सकते हैं। नंबर पाँच, whole grain bread में कार्ब्स की अच्छी मात्रा होती है, जिससे आपको वर्कआउट के लिए एनर्जी मिल जाती है। इसके साथ प्रोटीन के लिए आप पनीर, अंडा या चीज खा सकते हैं।
इसे इस तरह खाने से कार्ब्स, प्रोटीन और फैट का कॉम्बिनेशन पूरा हो जाएगा। आप चाहें तो वर्कआउट से 30 से 40 मिनट पहले whole grain bread का सैंडविच खा सकते हैं। इससे आपका पेट लंबे समय तक भरा रहेगा और थकान भी कम होगी। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको और भी स्वस्थ रहने की जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।